तो चलिए इन सभी पांचों ये विषयों की स्ट्रेटजी को डिटेल में डिस्कस करने के बाद में अब हम लोग शुरू करते हैं अपने अगले विषय की स्ट्रेटजी को समझने के लिए, यानी वो विषय है मैथ्स का। मैथ्स विषय से संबंधित स्ट्रेटजी यानी इससे रिलेटेड कौन सी बेस्ट बुक हम लोगों को पढ़नी चाहिए, उसके साथ ही साथ कौन से महत्वपूर्ण चैप्टर्स हैं जो कि आपकी इस परीक्षा में अपेक्षित हैं, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में कौन से चैप्टर से प्रश्न पूछे गए थे, इसको अब हम लोग देखने चलते हैं। तो चलिए मैथ्स की स्ट्रेटजी को समझते हैं। और जब हम लोग बात करते हैं मैथ्स की, एक बात आपको समझना है कि जो आपका सिलेबस है, सिलेबस में जो मैथ्स का आपका विषय दिया गया है उसके आगे ये लिख दिया गया है कि एट्थ क्लास का लेवल, यानी जो क्लास एट्थ में आप लोग पढ़ते हैं उसी स्तर की मैथ्स यहां पर पूछी जाएगी। अब देखिए आपका ये जो सिलेबस दिया हुआ है, सिलेबस में उन्होंने ये तो कह दिया है कि भाई जीएस जो है आपकी 50 मार्क्स की आएगी, परंतु मैथ्स कितने मार्क्स की आएगी इसका उल्लेख उन्होंने नहीं किया है। लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि आपका जो पुराना सिलेबस था, पुराने सिलेबस में 100 नंबर में से 10 नंबर की मैथ्स आती थी, और चूंकि ये सिलेबस एग्जैक्टली सेम है जैसा कि पिछला सिलेबस था, उस हिसाब से यदि देखें तो यहां पर मैथ्स की हम लोग ये अपेक्षा कर सकते हैं कि ये पांच बटा पचास यानी 50 में 5 नंबर की मैथ्स आपसे अपेक्षित है, ये आपसे पूछी जा सकती है। अब ध्यान दीजिएगा कि मैथ्स दरअसल एक ऐसा विषय है जिससे आमतौर पर कई लोगों को बड़ा भय भी रहता है, कुछ लोगों को बचपन से ही नहीं समझ में आती है। मेरा ये दावा है कि हम लोग जिन टीचर से ये सारी चीजें आपको कंडक्ट करवाएंगे, ये जो क्लासेस कंडक्ट करवाएंगे, वो काफी बेसिक से लेकर के, यानी न केवल वो चैप्टर्स के बेसिक को बताएंगे, बल्कि उस पर बेस्ड जितने भी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं आपकी यूपीपीएससी की परीक्षाओं में, उन सभी प्रश्नों को भी डिस्कस करेंगे। उसके साथ-साथ कुछ प्रश्नों की वो प्रैक्टिस भी कराएंगे, यानी एक एक चैप्टर पे वो लगभग 50 से 60 प्रश्नों की सॉल्व तरीके से प्रैक्टिस कराएंगे। कौन-कौन से हैं वो चैप्टर, उसको समझने से पहले हम लोग ये समझते हैं कि मैथ्स का अगर वेटेज ये 5 नंबर रहता है जैसा कि हमें अनुमान है, उस हिसाब से यदि समझे तो ये दरअसल उन्हीं विषयों के समान है जो कि काफी जीएस में बल्कि नेचर के होते हैं। यानी आपका अगर बात करें हिस्ट्री की, या फिर आपके बात करें ज्योग्राफी की, या फिर आपका पॉलिटी की, ये सभी ऐसे हैं जिसमें आपको अच्छी खासी मोटी पुस्तकें पढ़नी होती हैं, नोट्स पढ़ने होते हैं, प्रश्नोत्तर सॉल्व करने होते हैं घटना चक्र इत्यादि किसी पुस्तक से, और उसके बाद जाके आप ये सक्षम हो पाते हैं कि आप उसमें से 5 नंबर के लिए इस परीक्षा में फाइट करें। और ये 5 नंबर उतनी लगभग 400 पेज की हिस्ट्री पढ़ने के बाद ये 5 नंबर आपको हो सकता है कि उस 5 में से 5 आप ना सही कर पाएं।
परंतु मैथ्स का एक नेचर ऐसा होता है जिसमें आपको सॉलिड नंबर मिलते हैं। सॉलिड नंबर का मतलब यदि आपने वो प्रश्न का सही उत्तर निकाल दिया है, वो आपका एमसीक्यू में जो ऑप्शंस दिए रहते हैं उनसे मैच कर रहा है, तो यानी आपके नंबर वहां पर सिक्योर हो जाते हैं। चूंकि ये सॉलिड नंबर सॉलिड नेचर का है, इसलिए जैसा कि मैंने पहले ही बताया आपको जीएस का पूरा जो पोर्शन है उसमें डिफेंसिव रहते हुए यहां पर हमें मैथ्स विषय से लेकर के जितने ज्यादा अंक हम लोग यहां पर अर्जित कर ले उतना ही हम लोग सफलता के नजदीक पहुंच जाएंगे। देखते हैं यहां पर कौन-कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं जो आपके प्रीवियस ईयर की जो परीक्षा हुई थी APS की, वैसे तो बहुत ज्यादा परीक्षाएं नहीं हुई हैं, लेकिन फिर भी जो भी हुई थी उनमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे उनकी यदि हम लोग बात करें तो यहां पर देखिए एक प्रश्न आपका आया था परसेंटेज चैप्टर से, एक प्रश्न आपका आया था प्रॉफिट एंड लॉस से, दो प्रश्न आपके आए थे रेशियो एंड प्रपोर्शन से। उसके अलावा देखें तो एक जो आपका चैप्टर होता है वो दरअसल मैथ्स और रीजनिंग दोनों में उभयनिष्ठ किस्म का होता है। कौन सा है तो वो है प्रॉब्लम्स ऑन एजेस करके, यानी आयु संबंधी प्रश्न। इससे आपके दो प्रश्न आए थे, यानी रेशियो एंड प्रपोर्शन से दो और एजेस से दो, ऐसे करके ये यहां पर प्रश्न आए थे। उसके अलावा यदि बात करें तो बोट एंड स्ट्रीम यानी नाव और धारा संबंधी विषय से भी यहां पर दो एक प्रश्न यहां सर पूछा गया था, ठीक है। इसके अलावा एक प्रश्न पूछा गया था आपका टाइम एंड वर्क से। तो ये कुछ एक जनरल ट्रेंड रहा है जो कि इससे प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। अब ये जो विषय हैं आप देखिए, ये विषय ऐसे हैं जो कि आपके अरिथमेटिक मैथ्स से संबंधित हैं, यानी जब भी आप आ, बात करें जो मैथ्स का एक नेचर की समझने की कि ये जो चैप्टर्स पूछे जा रहे हैं वो किस प्रकार के आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, यदि आप वो समझें तो यहां पर ये दरअसल अरिथमेटिक मैथ्स से पूछा जा रहा है। और इस आधार पर हम लोग ये चीज समझ सकते हैं कि ये जो चैप्टर्स हैं, जरूरी नहीं है कि केवल यही चैप्टर्स आपसे पूछे जाएं, इसके अलावा भी अरिथमेटिक मैथ्स के कुछ चैप्टर्स हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, खासतौर पर जैसे एवरेज वाला चैप्टर हो गया। एवरेज वाला चैप्टर दरअसल मैथ्स का एक बेसिक चैप्टर होता है, एक फंडामेंटल वो तैयार करता है जिसकी हो सकता है कि जरूरत हम लोगों को एजेस वाले चैप्टर में मिल जाए, क्योंकि एज संबंधी जो प्रश्न होते हैं उनको हल करने के लिए एवरेज वाले चैप्टर की महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है। तो इसलिए ये एवरेज वाला चैप्टर भी हम लोग देखेंगे।
ये जो टाइम एंड वर्क है, एक ऐसे ही चैप्टर आपका हो जाता है स्पीड एंड डिस्टेंस, चाल बराबर दूरी बटा समय, वो वाला जो फॉर्मूला हम लोग पढ़ते थे रटते थे, उससे रिलेटेड जो प्रश्न होते हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक आपका ये बोट एंड स्ट्रीम से मिलता जुलता एक चैप्टर, जब आपका नाव और धारा संबंधी प्रश्न पूछा जा सकता है तो हो सकता है कि आपका रेलवे वाला भी प्रश्न पूछ लिया जाए, यानी रेलवे से संबंधित कि दो रेलें आपस में इतने बजे टकराएंगी, कौन सी कब जाएगी, क्या चीज, उससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा यदि हम लोग देखें तो रेलवे के अलावा हम लोग पाइप्स एंड सिस्टर्न्स एक चैप्टर होता है, पाइप टंकी, छोटा चैप्टर है जो कि दरअसल इन्हीं कुछ चैप्टर्स का ही मिक्स्ड फॉर्म कह लीजिए। उसके अलावा सिंपल इंटरेस्ट वाला चैप्टर और आपका एक चैप्टर हो जाता है एलिगेशन यानी मिक्सचर। ये सभी चैप्टर यदि आप कर लेते हैं तो ये लगभग आपका हो जाता है कौन सा, एरिथमेटिक, यानी आपको बीजगणित, रेखागणित इन सभी के फेर में नहीं पढ़ना है, ट्रिग्नोमेट्री क्या है वो नहीं जानना है, कुछ भी बहुत ज्यादा उसमें ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। बस इतना समझिए कि यूपीपीएससी कहां से प्रश्न बनाती है, उसको समझते हुए हमें समझ में आता है कि एरिथमेटिक वाला चैप्टर जो है उसका पोर्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसमें भी जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए वो बहुत ज्यादा टफ नहीं पूछे गए हैं। हालांकि उस समय के पेपर का नेचर इजी किस्म का था, इसके आधार पर हम लोग यह नहीं कह सकते हैं कि इस बार का भी इजी होगा, इसलिए हम लोग इजी से मॉडरेट लेवल तक, यानी जिस लेवल का यूपीपीएससी पूछता है, स्पेशली यूपीपीएससी के प्रश्नों को फोकस करते हुए हम लोग यहां पर आपको ये सारे चैप्टर्स कराएंगे, उसके बेसिक भी कराएंगे, उस पर बेस्ड क्वेश्चन आंसर्स भी कराएंगे, उसके जितने भी टाइप से प्रश्न पूछे जाते हैं वो भी कराया जाएगा। इस प्रकार से हम लोग मैथ्स करेंगे और जितना भी जिन लोगों को भी इससे डर लगता है, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों में, आप लोगों को उससे फिर डर नहीं लगेगा, क्योंकि हम लोग इस प्रकार से कुछ यहाँ पर जो भी सर आपको पढ़ाएंगे मैथ्स, वो आपको इस तरीके से ही सारी चीजों को सॉल्व कराएंगे। अनसॉल्व तरीके से भी आपको प्रश्न यदि आपकी डिमांड होगी तो दे दी जाएगी। उसके अलावा हम लोग देखें तो यहां पर जो मैथ्स का है उसमें यदि हम लोग बात करें इसकी बेस्ट बुक की, तो देखिए बुक्स तो कई सारी इसकी मार्केट में आती हैं, लेकिन यदि बेस्ट बुक की बात करें तो हमें बहुत ज्यादा बुक्स के चक्कर में पढ़ना ही नहीं है। अब आप ये भी ना सोचिए कि ये पांच नंबर में से एक भी प्रश्न हमारा गलत ना हो, इसके लिए हम लोग चार बुक से लगा लेंगे, ऐसा कोई आवश्यकता नहीं है। केवल एक बुक, केवल और केवल एक बुक, जो कि आपको कोई भी आपने पहले लगा रखी हो, अगर आपने कोई भी बुक सॉल्व कर रखी है, आप केवल उसी के इन चैप्टर्स को, एरिथमेटिक वाले चैप्टर्स को कवर कर लीजिए, या फिर आपने किसी के भी यदि नोट्स अगर वो काफी फेमस हो, अच्छे हो, आप उससे भी कर सकते हैं। अन्यथा की स्थिति में आप लोग एक बुक आती है आर एस शर्मा करके, पहले तो बहुत ज्यादा लोकप्रिय हुआ करती थी क्योंकि इनके तोड़ में उस समय में कोई बुक नहीं थी, मोनोपोली थी इनकी।
काफी अच्छी बुक है, फंडामेंटल्स के लिए बहुत ही जबरदस्त है। और आपके ये जो जितने चैप्टर्स हैं अरिथमेटिक के, इसमें यदि आप इसके ही प्रश्नों को सॉल्व कर लिए तो यूपीपीएससी उसके बाहर के कोई भी प्रश्न आपसे नहीं पूछे जाएंगे, ऐसे ही हमारी संभावना रहती है, क्योंकि इसमें लगभग सभी प्रकार के प्रश्न यहाँ पर शामिल कर लिए जाते हैं जो भी बेसिक टू मॉडरेट लेवल में शामिल हो सकते हैं। तो ये रही कुछ आपकी मैथ्स की स्ट्रेटजी। मैथ्स के बाद अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले सब्जेक्ट पर।